अंतरिम जमानत दी है जहां केजडिवाल ने सुप्रेम कोट में गिरफतारी की चुनोती दी थी और बड़ी बैंच में मामरे के सुनवाई तक अंतरिम जमानत दी गई है केजडिवाल ने सुप्रेम कोट में गिरफतारी की चुनोती और बड़ी बैंच में मामरे के सुनवाई तक अंतरिम जमानत दी गई है यानि कि केजडिवाल अब अंतरिम जमानत पर बाहर आ जाएंगी और उन्हें सुप्रेम कोट से ये बड़ी राहत दी गई है यहाँ बडी बेंच में मामने की सुलवाई तक, यानि कि जब तक मामने की सुलवाई अगली होगी, तब तक केजरीवाल जमानत पर रहें. तो पहले भी कई बार कोशिश की गई थी कि उन्हें अंतरिम जबानत मिलें लेकिन नहीं मिल पाई थी समभादाता सुशील पांडेज में दूर रहें और सुशील सुप्रेम कोट से बहुत बढ़ी रहत केजरिवाल को उसलिपेपृप ट्रीम कोट चिणोती का दरावाया करक्ताय था सुप्रीम कोट ने इस पूरे मामले को बड़ी बैंची यानि के समभ दिया है और ये कहा है कि चुकी अर्विंद के जरिवाल जब तक इस पूरे मामले को डिसाइड नहीं किया जा सकता है तब तक अंतरिम जमानत पर रहेंगे और निशित रूप से अर्विंद के जरिवाल 90 दिनों से भी ज़्यादा जेल में रह चुके हैं अब वो जेल से बाहर आ सकते हैं लेकि चुकी उनके मामले में उनके खिलाब CBI का भी केस चल रहा है तो अभी तो जेल से बाहर आना उनका मुश्किल है लेकिन E.D. के मामले में उनको फिलाहाल अंतरिम जमानत मिली है एक बड़े रहत के तौर पर जरूर इसको देखा जा सकता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले की अब समिक्षा करेगा यानि कि ये सपस्ट है कि बड़ी बेंच में मामले की सुनवाई तक अंतरिम जमानत भले मिली है लेकिन फिर भी अभी वो जेल में ही रहेंगे सुशील सिंग्वी ने कोर्ट के सामने कहा था कि बड़ी बेंच में मामले की सुनवाई तक अंतरिम जमानत जैसा कि अभी सुशील बता रहे हैं कि अभी सीबी आई की जो जाच है वो चल रही है और इसके चलते वो जेल से बाहर नहीं आप आएंगे उन्हें सुप्रीम कोर्ट से र जगतार जाच हो रही है इस मामले में बड़ी बेंच में अगली सुनवाई तक अंगे अंतरिम जमानत सुप्रीम कोर्ट से जरूर दी गई है लेकिन बापजुद इसके अरविंद केजरिवाल अभी जेल से बाहर नहीं आप आएंगे क्योंकि सीबी आई जाच भी चल रही है और सीबी जाच जो चल रही है उस केस में अभी सुनवाई होना बाकी है और इसके चलते अभी अरविंद केजरिवाल को जमानत मिलने के बापजुद सीबी आई की जाच की वज़े से जेल में ही रहना पड़ेगा यानि कि अभी वो जेल से बाहर नहीं निकल पाएंगे बारी खबर आपको दे रहें दिल से जहां अभी जेल से बाहर नहीं आपाएंगे अरविंद केजरिवाल क्यßenकी जल भी जल से जल जमानत मिले ताकि वो जेल से बाहर आपाएं तमाम जो case है वो अभी उनमें सुनवाई चल दी है ED की जो सुनवाई थी बुसके चलते उन्हें सुप्रेम कोट से जरूर रहत मिली है लेकिन फिर भी जेल से बाहर आपाना उनके लिए मुश्किल है प्रकेश चलते अर्फिस है चलते बाहर रहत मिली है यह जो रहत भूज़ मान कमारे लेकिन। चलते भी जाज़ और लेकिन प्रेवाई लिए है यह जया है ऑल्ब यह जो कर दी है और लिए जो और वे सुनождलने रहत आपी जेजमने की जोगनावरी the court has examined aspects of section 19 of requirement of arrest under the PMLA. There were certain legal issues which arose from that, which especially in the context of whether there is a requirement of necessity of arrest in addition to the requirement of section 19 which are stipulated in that section. Those aspects the court has referred to a larger bench and that outcome we will have to await. However, in the interim, the court has observed that Mr. Kejriwal has already undergone substantial amount of incarceration and therefore directed his immediate release in the Enforcement Directorate case. And therefore, insofar as his arrest under Enforcement Directorate is concerned, by Enforcement Directorate is concerned, it has been directed that he should be immediately released. Now that obviously in normal circumstances would have meant that he would be released from jail immediately. However, after the vacation mention of the trial court had granted him bail, the CBI had also arrested him. Therefore, he has also been arrested by CBI in a separate, although connected case, but that is technically a separate case. Mr. Kejriwal has initiated proceedings against that also. That is pending and coming before High Court on 17th. So depending on the outcome of the CBI case, his actual release from jail will depend on that. But insofar as ED is concerned, he is no more required to be in custody as per the Supreme Court order in the ED matter. And insofar as Hindi, Mr. Vivek General. The Supreme Court order in the Supreme Court has two grounds. There are two grounds. One was on the merits of the merits, that on the merits, it is not required to be arrested. The second was the ground, the necessity of the arrest, the need for the arrest. The need for the point, we have raised the enforcement directorate, the enforcement directorate, the evidence was very early. This is why we have raised a question. How did the necessity of arrest come from the need for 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 the need? The Supreme Court had a question. The Supreme Court had a question. That, yes, the necessity of arrest should have been considered. आईयो को consider करना चाहे था कि जरूरत है या नहीं है अरेस्ट करने की और इसी point के उपर Supreme Court ने necessity of arrest के उपर की जरूरत थी या नहीं थी आईयो ने अपनी जो उनका discretion है तरीके से exercise किया है या नहीं किया है ये सोचते हुए कि जरूरत है या नहीं है इस question को उन्होंने larger bench के उपर refer कर दिया है larger bench इसके parameters निकालेगी कि भाई नहीं city of arrest का क्या मतलब है और आईयो को क्या क्या सोच के और जरूरत है arrest क्या नहीं है इसको पर देखकर ही arrest करना है अब इस क्योंकि मामला अब larger bench पे limit हो गया है इसलिए Supreme Court ने कहा है क्योंकि बहुत देर से वो inside है 21 मार्च से वो अंदर है इसलिए PMLA वाले matter के अंदर उन्हें interim जमानत दी जाती है और PMLA वाले matter के अंदर अब एंदर केजरिवाल को बेल मिलेगी As far as CBI is concerned, CBI का matter अभी भी limbit है उसके अंदर हमारी याचिका High Court के अंदर भी pending है जो 17 तरीकों आ रही है उस पर depend करेगा कि वो actual में केजरिवाल साब बाहर आएंगे या नहीं आएंगे As far as PMLA is concerned, the matter is over As far as his interim bail is concerned, he is out on bail Thank you sir, thank you Thank you sir, thank you Thank you sir, thank you sir Thank you sir, thank you sir Thank you sir, thank you sir Inshad तो देखिए दिल्ली शराब नीती से जुड़ी मनी डॉलिंग मामले में अपनी गिरफतारी को चुनोती देने वाली मुखमंतरी अर्विंद केजरिवाल की याचका पर सुप्रेम कोर्ट ने सुनवाई की और बड़ा फैसला सुनाया है जहां कोर्ट के कोर्ट ने केजरिवाल को रहा देते हुए मामले में अंतरिम जमानत दे दी है बता दे कि सुप्रेम कोर्ट ने 17 माई को केजरिवाल की याचका पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था कोट ने पंदरा अप्रेल को मामले में आम आदमी पार्टी की उरास्टी सायूजा केजरिवाल की गरफतारी को चुनौती देने वाली उनकी याचका पर E.D. से जवाब मांगा था और केजरिवाल ने दिल्ली हाई कोट की फैसलों को सुप्रीम कोट में चुनौती दी थी CBAE का मामला भी कोट के सामने है और कोट को ये त्या करना है कोट को ये त्या करना है क्योंकि ED के मामले में जमानत मिलना जदा मुश्किल होता और अब कोट ने उनकी गरिफतारी की जरुत है यह नहीं इस पर सवाल खड़े की हैं जिस पर लार्जर बेंच को मामला भीजा गया है और साथ-साथ यह का है कि अर्विन के लिवाल लंबे समय से जेल में है करीब 90 दिन से वो जेल में है तो उन्हें एडी वाले मामले में तुरंट बेल दी जाती है तो निश्चित तोर पर यह बड़ी ख़बार सीबी आई वाले मामले में हालाकि सीबी आई में जेल जमानत मिलना उतना मुश्किल नहीं होता कानूनी दिरिश्टी से अगर हम देखें लेकिन एडी के केस में जमानत मिलना बहुत मुश्किल होता है और एडी के केस में ही उन् पर नहीं आप आएंगे। देखें यह बहुत बड़ी जीत है ना सिर्फ अर्विंद केजरिवाल जी के लिए आम आदमी पार्टी के लिए और पूरे देश के लिए क्योंकि जिस परकार एडी जो है पीमले का दुरुपयोग कर रही थी और जो पॉलिटिकल अपोनेंट्स को अरेस्ट कर रही थी आज स सवाल फ्रेम किये है और सवाल